hello friends, आज हम बनाएँगे मसालेदार चटपटे Sukhi Aloo ki sabji. इसे आप पाँच से दस मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही छोटी सी सिंपल सी रेसिपी है और इसे बनाना तो बिल्कुल ही आसान है और ये आलू खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और इसे आप बच्चों के टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं। तो चलिए इस तीखे चटपटे मसालेदार आलू की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। Sukhi Aloo ki sabji बनाने के लिए ये मैंने चार से पाँच बॉईल किए हुए आलू लिए हैं। आलू को मैंने पहले ही उबाल कर दो घंटे के लिए फ्रीज में रख दिया था। फ्रीज में आलू रखने से आलू काटने के बाद आपस में मैच नहीं होंगे और सब्ज़ी बनने के बाद इनके पीस भी अलग-अलग दिखाई देंगे। और अब हम इन आलूओं को छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से सभी आलू को हम इसी तरह से काट कर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सभी आलू काट कर तैयार कर लिए हैं। और अब हम इन आलूओं के लिए एक चटपटा मसाला तैयार करेंगे। मसाला बनाने के लिए अब हम एक पैन लेंगे और इस पैन में एक चम्मच साबुत सूखा धनिया डाल देंगे। और अब हम इसमें आधा चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे और एक चम्मच साबुत सौंफ डाल देंगे और दस से पंद्रह हम इसमें काली मिर्च डाल देंगे और चार से पाँच डालेंगे इसमें साबुत लाल मिर्च। और ये सभी चीज़ें डालने के बाद मसालों को बढ़िया से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। मसालों को हम लगातार चलाते हुए खुशबू आने तक भून लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला भून चुका है। अब हम इसे ठंडा करके दरदरा कूट कर तैयार कर लेंगे। और अब हम आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डालकर गरम कर लेंगे। और अब हम इसमें जीरा भून लेंगे। चार से पाँच लहसुन की कलियों को भून लेंगे। जीरा भून जाने के बाद अब हम इसमें एक बारी कटा हुआ प्याज डालकर लगातार चलाते हुए बढ़िया से भून लेंगे। प्याज को अच्छे से भून जाने के बाद अब हम इसमें थोड़े से फ्रेश करी पत्ता डाल देंगे। करी पत्ता डालने से आलू हमारे और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होंगे। अगर आपके पास करी पत्ता ना हो तो आप इसे स्किप कर दें। करी पत्ता डालकर इन्हें भी थोड़ा सा भून लेंगे। सभी चीज़ें भुन जाने के बाद अब हम इसमें बॉईल किए हुए आलू डाल देंगे, जो हमने काट के तैयार करके रखे थे। आलू डालकर इन्हें थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और अब हम आलूओं में स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। और अब आलू में डालेंगे मसाला जो हमने तैयार करके रखा हुआ था। और मसाला डालकर आलू को बढ़िया से मिक्स करेंगे और इसे लगातार चलाते हुए थोड़ी देर तक भूनेंगे।
और अब हम आलूओं में कोई भी मसाला ऐड नहीं करेंगे। इतने ही मसालों में आलू हमारे एकदम चटपटे और तीखे बनकर तैयार होंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, इन पे मसाला भी कितना बढ़िया से चिपक चुका है। और ये देखने में भी कितने टेस्टी लग रहे हैं और खाने में तो उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। ये आलू की रेसिपी पाँच से दस मिनट में ही बनकर तैयार हो जाती है। जब भी आपके पास टाइम कम हो तो इसे फटाफट से बना के तैयार कर सकते हैं और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आलूओं को हमने लगातार चलाते हुए कुछ सेकंड तक भूना है और अब हमने इसमें डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया डालकर इसे लगातार चलाते हुए कुछ सेकंड तक और भून लेंगे। और ये सुपर टेस्टी मसालेदार आलू हमारे बनकर बिल्कुल तैयार हैं। और अब हम इन्हें और नहीं पकाएँगे क्योंकि आलू भी हमारे पहले से ही उबले हुए थे और मसालों को भी हमने अच्छे से भूना था। और ये देखिए, ये झटपट से बन के तैयार हो गए हैं और ये देखने में भी कितने बढ़िया लग रहे हैं और खाने में तो उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। जब भी आपके पास टाइम कम हो तो इस आसान सी रेसिपी को झटपट से बना के पूरी पराठा या रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और इसे बनाना तो सबसे ज़्यादा आसान है। अगर ये तीखे चटपटे आलू की रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इसे अपने परिवार और दोस्तों में शेयर करें और प्लीज़ इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करें। और ऐसी आसान और सिंपल रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.